नमस्कार विद्यार्थियों, श्रीमती मोहरी देवी Taparia कन्या महाविद्यालय जसवंतगढ़ के यूट्यूब चैनल पर एक बार पुनः मैं आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मैं प्रवक्ता चन्द्र प्रकाश गुर्जर। आज की क्लास हमारी बीए प्रथम वर्ष के छात्रों हेतु इतिहास विषय की होगी। तो बात करते हैं हम आज की क्लास की। तो पीछे की क्लास में हमने मध्य पाषाण काल जो मिसोलिथिक एज है उसके बारे में पढ़ा था और मध्य पाषाण काल की कुछ जो बातें बच रही आज उसके बारे में हम जानकारी हासिल करेंगे। तो मध्य पाषाण काल की बात करें तो मध्य पाषाण काल के दौरान हमने देखा था किस तरीके से मानव के द्वारा जो पशुपालन यहाँ पे शुरू कर दिया जाता है और यहाँ पे प्रारंभिक अवस्था में जो मांस प्राप्ति के लिए पशुपालन शुरू किया जाता है। तो आज हम मध्य पाषाण काल की जो पूरे भारत की बात करते हैं तो भारत में कई जो उत्तर प्रदेश को ले लो आप, मध्य प्रदेश को ले लो, गुजरात को ले लो, कर्नाटक को ले लो और जो आपके तमिलनाडु, इन कई जगहों से, राजस्थान में कई जगहों से जो मध्य पाषाण काल युगी स्थल अपने को प्राप्त होते हैं। उन स्थलों से अपने क्या है मध्य पाषाण कालीन जो अवशेष प्राप्त होते हैं उनके द्वारा प्रयुक्त औजार जो मध्य पाषाण कालीन मानव के द्वारा किए गए वो प्राप्त होते हैं, जिससे हमें जानकारी प्राप्त होती है कि मध्य पाषाण कालीन मानव के द्वारा किस तरीके जो आग का आविष्कार कर लिया था और आग का प्रयोग चूल्हे में किया जाने लगता है। तो अब मध्य पाषाण काल की बात करते हैं तो हमने जो नेमिशरण मित्तल है उनकी जो प्राचीन सभ्यताएं पुस्तक है उसके अकॉर्डिंग पढ़ा था कि भारत में कौन कौन से स्टेट से कौन कौन सी साइट्स मिलती है। हालांकि वो पूरे भारत में विस्तृत रूप से जो साइट्स मिलती है उनकी बात हमने की थी, लेकिन उनमें से कई साइट्स जो स्थल से वो काफ़ी महत्वपूर्ण है जो मध्य पाषाण कालीन युग की हमें भरपूर जानकारी प्रदान करते हैं। तो उनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं और मध्य पाषाण कालीन मानव के द्वारा और बाकी क्या क्या चीज़ें खोजी गई और कौन कौन से पशुओं से वो परिचित थे उसके बारे में आज हम अध्ययन करेंगे। तो अगर प्रमुख जो स्थलों की बात की जाए तो तिनेवली, तिनेवली कहाँ है? तिनेवली आपके है आंध्र प्रदेश में। तिनेवली कहाँ है? आंध्र प्रदेश में है। और काठियावाड़ की बात किया जाए तो काठियावाड़ गुजरात स्टेट में है। और कच्छ की बात की जाए तो कच्छ भी गुजरात स्टेट में। छोटा नागपुर की बात की जाए तो ये मध्य प्रदेश में है। और पंजाब जो राज्य, ये प्रमुख स्थल हमें देखने को मिलते हैं। यहाँ से मध्य पाषाणकालीन जो अवशेष है, औजार है, काफ़ी हमें प्राप्त होते हैं और इन क्षेत्रों से मध्य पाषाणकालीन युग की विस्तृत जानकारी अपने को प्राप्त होती है। जो हमने नेमिशरण मित्तल की पुस्तक के अकॉर्डिंग पढ़ा था प्राचीन सभ्यताएं, उनमें से अगर बात की जाए प्रमुख स्थलों की तो इन स्थलों से हमें काफ़ी कुछ जो मध्य पाषाणकालीन युग से संबंधित औजार अपने को प्राप्त होते हैं और मानव द्वारा प्रयुक्त जो औजार, उसके अलावा मानव की अस्थियां, पशुओं की अस्थियां, ये हमें यहाँ से प्राप्त होती है। अब बात करते हैं लंगगज, जो मैंने बताया था कल की क्लास में, लंगगज और जो एक जो ब्रह्मगिरी है कर्नाटक में, यहाँ से अपने को क्या है कि मध्य पाषाणकालीन युग के जो औजार और अवशेष अपने को 2 मीटर गहराई से मिलते हैं। और बाकी अवशेषों की जो बाकी साइट्स की बात की जाए तो उन साइट में पृथ्वी की सतह पे ही अपने को मध्य पाषाणकालीन युग से संबंधित उपकरण, टूल्स अपने को औजार मिलते हैं। तो उनकी जो सत्यता में कुछ सत्यता उन्हें नहीं माना जाता है, क्योंकि जो पृथ्वी की सतह से अपने को औजार मिलते हैं उनकी बजाय इनको काफ़ी सत्य और वास्तविक माना जाता है, जो 2-3 मीटर गहराई में अपने को प्राप्त होते हैं। लंगगज जो गुजरात में स्थित है और ब्रह्मगिरी जो कर्नाटक में स्थित है। अब बात करते हैं लंगगज और हरिपुर जो गुजरात में स्टेट है, गुजरात में स्थित है, जो गुजरात स्टेट में, यहाँ से अपने को क्या क्या प्राप्त होता है। और ये भी 2 मीटर गहराई से प्राप्त होता है, यानी पृथ्वी की सतह से प्राप्त नहीं होता है। और इनकी वास्तविकता और प्रमाणिकता को अधिक माना जाता है, जो पृथ्वी की गहराई से जो 2 या 3 मीटर गहराई, 1 मीटर में लगभग 3.25 फीट का समथिंग होते हैं। और उसी के अकॉर्डिंग 7 फीट की गहराई पर जो बर्तन के टुकड़े मिलते हैं, जो मर्दमांड मानव के द्वारा प्रयुक्त किए जाते हैं, वो मिलते हैं अपने को, और औजार टूल्स मिलते हैं। साथ में ही क्या है अपने को जीवाश्म जो पशुओं की अस्थियां प्राप्त होती है। और इसके अलावा जो लंगगज और हरिपुर की बात अपन करते हैं तो यहाँ से 7 मानव के अस्थि पंजर, यानी जो कंकाल, 7 व्यक्तियों के कंकाल जो जीवाश्म अपने को प्राप्त होते हैं, जो मध्य पाषाणकालीन युग से संबंधित होते हैं। तो इन जगहों से अपने को मध्य पाषाणकालीन युग की जानकारी प्राप्त होती है। अब बात करते हैं मध्य पाषाण काल युग में प्रयुक्त टूल्स कौन से थे, उपकरण। अगर उपकरणों की बात की जाए तो ये उपकरण ज़्यादातर इनमें समानता पाई जाती है, चाहे मध्य पाषाणकालीन हो, चाहे नवपाषाणकालीन औजार हो, चाहे पूरा पाषाणकालीन, इनमें उन्हीं पत्थरों से कुछ एक फेरबदल और कुछ एक परिवर्तन यहाँ देखने को मिलता है। और नवपाषाण काल युग में और मध्य पाषाण काल युग में भी समानांतर जो उपकरण वो प्रयोग किए जाते हैं। वैसे भी मैंने आपको बताया था ये संक्रमण फेज रहता है, संक्रमण काल रहता है, जो मध्य पाषाण काल जो 10,000 ईस्वी पूर्व से लेकर 7,000 ईस्वी पूर्व तक रहता है, और जो पूरा पाषाण 65 लाख ईस्वी पूर्व से लेकर 10,000 ईस्वी पूर्व तक रहता है। नवपाषाण काल जो 7,000 ईस्वी पूर्व से लेकर सिंधु घाटी सभ्यता तक चलता है। इन दोनों के बीच में पूरा पाषाण और नवपाषाण काल के बीच में जो काल होता है, बीच में का जो समय होता है, उसे ही मध्य पाषाण काल कहा जाता है। हालांकि ये तय करना बड़ा मुश्किल है कि मध्य पाषाण काल से संबंधित औजार कौन थे, नवपाषाण काल से संबंधित औजार कौन से। इतिहासकारों में भी इस चीज़ को लेकर काफ़ी मतभेद देखने को मिलता है। अब बात करते हैं टूल्स की, जो उपकरण औजार किस तरीके के औजार है जो मध्य पाषाण काल में हमें प्राप्त होते हैं। तो ब्लेड ब्लेड टाइप अगर आप बात की जाए तो ब्लेड जो धारदार, जिसका एक हिस्सा धारदार हो, उसी टाइप के जो पत्थरों की अगर आप ये पूछें कि सर ये जो ब्लेड कैसा होता है, पॉइंट्स कैसे होते हैं, तो इनकी कोई विस्तृत जो स्पष्ट व्याख्या यहाँ देखने को नहीं मिलेगी। छोटे छोटे पत्थर होते हैं ना, उनके टुकड़े जो अपने आप जिनका आकार बन जाता है तोड़ने से, एक पत्थर को जैसे आपने बड़ा पत्थर लिया और उसमें से छोटा पत्थर निकाला तो वो पत्थर किस टाइप का निकलता है, छोटा सा टुकड़ा निकलता है जो चीरने के लिए काम आ सकता है, मांस को फाड़ने के लिए। तो ये अन्य कई कई आकार इनमें देखने को मिलते हैं। तो उनकी एक विशिष्ट थोड़ी बहुत पहचानने के लिए इतिहासकारों ने ये नाम दिए हैं। तो इसमें आप ज़्यादा भ्रमित नहीं होइए। यहाँ की ये ब्लेड किस टाइप का होता है, पॉइंट किस, तो ब्लेड टाइप का जो धारदार हथियार मिलता है, पॉइंट्स जो नुकीला होता है, नुकीली होती है, जो तीखा होता है, वो पॉइंट टाइप है। स्क्रैपर वही विदारणी है, ये भी जो पत्थर का जो चीरने योग्य है। और इंग्रेवर है, जो इंग्रेवर है ये भी एक पत्थर का टुकड़ा रहता है। ट्रायंगल जो तीन एंगल जैसे त्रिभुज की टाइप का होता है ये पत्थर। और क्रेसेंट है, टॉर्पेज है, ये टॉर्पेज, इस टाइप के जो पत्थर अपने को जो उपकरण है, औजार देखने को यहाँ मध्य पाषाण काल में मिलते हैं। अब इनकी साइज, इनकी आकार की बात की जाए तो वैसे भी अगर बात की जाए तो इसमें जो हमने मध्य पाषाण को जो काल है उसको सूक्ष्म पाषाण काल हमने कहा है। सूक्ष्म यानी यहाँ जो मिलने वाले अपने को औजार वो छोटे छोटे औजार मिलते हैं। और मध्य पाषाण कालीन औजारों की बात की जाए तो इनका आकार और साइज कैसा होता है, तो बात की जाए तो आधा इंची से लेकर 1.75 इंची तक इनकी साइज होती है। और ये इंची में साइज होती है, ये जो प्रदर्शित करता है ये इंची को प्रदर्शित करता है, 1 इंच को प्रदर्शित करता है। तो मतलब 1/2 आधा इंच से लेकर 1 सही 3/4 2.75 इंच तक इनकी साइज रहती है। और ये छोटे छोटे आकार के अपने को उपकरण प्राप्त होते हैं और इसी वजह से इन्हें माइक्रोलिथिक कहा जाता है। इन उपकरणों को क्या कहा जाता है, मध्य पाषाण कालीन युग से संबंधित जितने भी उपकरण औजार है उन्हें माइक्रोलिथिक कहा जाता है। अब बात करते हैं रॉ मटेरियल की, तो कच्चा माल कौन सा प्रयुक्त यानी कौन से पत्थरों के ये बनते थे। जिस टाइप से बात की जाए, जैसे लाल पत्थर होता है उसे हम जो बलुआ पत्थर होता है उसे सैंड स्टोन कहा जाता है, लाल पत्थर उसके औजार बनते थे, या काले पत्थर के बनते थे, सफ़ेद पत्थर, मार्बल, वो उसे रॉ मटेरियल कहा जाएगा। तो रॉ मटेरियल की बात की जाए, जो कच्चे माल की, जो कच्चा माल बात की जाए तो जेस्पर यहाँ मिलता है अपने को, जेस्पर मिलता है, फ्लिंट मिलता है, चर्ट मिलता है, क्वार्टरजाइट मिलता है और कल्सेडोनी है। जो इस प्रकार के जो पत्थर है इनके उपकरण यहाँ मानव के द्वारा बनाए जाते हैं।
अब हम बात करें इन उपकरणों का काल निर्धारण तय करना है। इस काल निर्धारण से संबंधित इतिहासकारों और विद्वानों में काफ़ी मतभेद है और इसमें क्या बात निकल कर सामने आती है। रॉबर्ट ब्रूसफुट की बात की जाए तो रॉबर्ट ब्रूसफुट इस टाइप के जो पत्थर है, जो मैं टूल्स मैंने आपको बताए हैं और कौन कौन से जो रॉ मटेरियल से बनते हैं, उनमें ब्रूसफुट कहते हैं उत्तर पाषाण काल से संबंधित, यानी जो उत्तर पूरा पाषाण काल है, सॉरी यहाँ पे उत्तर पूरा पाषाण काल से संबंधित ये बताते हैं। तो उत्तर पूरा पाषाण काल की बात की जाए तो पाषाण काल की जो अंतिम अवस्था थी उससे संबंधित रॉबर्ट ब्रूसफुट ने माना है। जो बीच में जो संक्रमण काल आता है, जो संक्रमण फेज आता है, उसके दौरान जब उत्तर पाषाण काल समाप्त होता रहता है, पूरा पाषाण काल, उसी दौरान उसी युग के इन्होंने माना है रॉबर्ट ब्रूसफुट। डी टेरा और गॉर्डन ने नव पाषाण काल की शुरुआती दौर का इनको माना है। तो ये बीच में मध्य पाषाण विद्वानों में काफ़ी मतभेद है और इनका जो काल और समय निर्धारित करने में काफ़ी मतभेद देखने को मिलते हैं। तो हम स्पष्ट रूप से ये और नहीं कह सकते कि ये इसी काल से संबंधित थे। अब बात करते हैं आगे भारत के अन्य स्थानों से, भारत की जो बाकी जो साइट्स है अन्य स्थानों से मध्य पाषाणकालीन युग से संबंधित क्या क्या चीज़ें अपने को क्या क्या वस्तुएं प्राप्त होती हैं उनके बारे में हम चर्चा करते हैं। तो मध्य पाषाणकालीन युग से संबंधित अगर बात की जाए तो इस काल में मानव के द्वारा मर्द भांड जो मिट्टी के बर्तन बना लेना सीख लिया जाता है, हाथ से निर्मित करता है, जो मैंने पीछे की क्लास में बताया, न कि चाक पे, जो कुम्हार का चाक होता है गोल गोल चाक, उस पर जो आजकल पत्थर बनाने की टेक्निक है, या उस चाक का आविष्कार अभी नहीं होता है। मानव द्वारा जो मिट्टी के बर्तन बनाए जाते हैं वो हाथ से ही बनाए जाते हैं और उन्हें धूप में सेक लिया जाता है या फिर उन्हें आग में पका लिया जाता है मर्दभांड। तो ये अपने को कई जगह से मर्दभांड मिलते हैं। आज की खोज की जाए तो आज का न्यूज़पेपर जो राजस्थान पत्रिका अगर किसी स्टूडेंट ने पढ़ा हो तो आप उसमें ध्यान से देखना, जो एक पृष्ठ पे आ रखी है कि सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित जो विद्वानों ने खोज की जो गुजरात की साइड से, वहाँ से जो मर्द भांड मिलते हैं उनसे ये बात साबित होती है। उनका जो टेस्ट वगैरह इन्होंने किया है उसके आधार पर इन्होंने कहा कि वहाँ पे जो सिंधु घाटी सभ्यता में दुग्ध उत्पादन होता था और दूध उत्पादन अतिरिक्त भी होता है, क्योंकि उसे बचाने के लिए जो मर्द भांड है वो मर्द भांडों में दूध भरा जाता था, यानी मिट्टी के बड़े बड़े बर्तनों में, और उनकी जो लेबोरेटरी टेस्ट के अकॉर्डिंग ये दूध से संबंधित है, इसके आधार पर उन्होंने अंदाज लगाया कि यहाँ पे अतिरिक्त दूध का उत्पादन होता था। इंडस वैली सिविलाइजेशन से संबंधित है। और इसके पश्चात अपन पढ़ने वाले हैं ऋग्वैदिक एज के पश्चात, इसके बाद ऋग्वैदिक एज पढ़ेंगे, उसके पश्चात अपन वो इंडस वैली सिविलाइजेशन भी पढ़ेंगे, सिंधु घाटी सभ्यता, जिसमें हम और चर्चा करेंगे। तो आज से संबंधित जो इतिहास से संबंधित सोच है, राजस्थान पत्रिका का जो पेपर है उस पर जो न्यूज आ रखी है गुजरात से संबंधित इंडस वैली सिविलाइजेशन, उसको आप जरूर पढ़ें विद्यार्थी, ताकि आपकी रुचि बढ़े इतिहास विषय में।
अब ये बात है तो मध्य पाषाणकालीन युग से संबंधित अपने को मृद भांड मिलते हैं और कांच के मनके। कांच के मनके आप कैसे समझोगे, जो गले में जो महिलाएं जो आभूषण के रूप में जो छोटे छोटे सीप वगैरह होते हैं ना, टुकड़े वगैरह, उनको कांच के जो मनके होते हैं उनको धागे में पो के गले में डाला जाता है, आभूषण के रूप में पहना जाता है, उन्हें कहा जाता है कांच के मनके, कॉर्नोलोइज जिसे कहा जाता है, कांच के मनके। और सीप और कांच की चूड़ियाँ, सीप की चूड़ियाँ तो आप जानते होंगे, वस्तुतः सीप की जो समुद्री जो सीप होती है उसकी जो चूड़ियाँ बनती है और कांच की चूड़ियाँ भी अपने को मध्य पाषाण काल में युग में प्राप्त होती है। यानी यहाँ जो प्रसाधन से संबंधित, जो सौंदर्य से संबंधित वस्तुओं का भी प्रयोग मानव के द्वारा किया जाने लग जाता है। और चूल्हे के अवशेष अपने को मिलने लग जाते हैं, राख के अवशेष। बात की जाए आग का, तो ये हम देखा कि मध्य पाषाण कालीन युग में मानव के द्वारा आग की खोज कर ली जाती है और चूल्हे में आग जलाने के साक्ष्य अपने को यहाँ खूब प्राप्त होते हैं। और राख अपने को कई जगह राख के जो आसमाउंट जिसे कहा जाता है, और आगे पढ़ेंगे हम नवपाषाण काल युग में, जो तमिलनाडु में कई जगह से अपने को प्राप्त होते हैं, आसमाउंट राख के ढेर प्राप्त होते हैं। पशुपालन के दौरान मनुष्य क्या करता था कि जब पशुओं को एक जगह रखता था पशुओं के बाड़े में, और उसी दौरान जब वह जगह छोड़ता था वहाँ उस गोबर को जला दिया जाता था, जिससे आसमाउंट पैदा हो जाता, राख का ढेर बन जाता था। और अस्थियों की बात की जाए तो अस्थियों में अपने को यहाँ मानव से संबंधित जीवाश्म भी मिलते हैं, मानव की अस्थियाँ भी प्राप्त होती है। और बात की जाए तो यहाँ पे जो पशुओं की अस्थियाँ भी देखने को मिलती है। और मानव के द्वारा जो आवास बनाने का जो तरीका है उसकी संरचना, मूलभूत संरचना यहाँ बना ली जाती है और उस आवास बनाने की तकनीक की ओर वह मानव अग्रसर हो जाता है। पाषाण यानी छोटे पत्थरों से निर्मित जो आवास की संरचनाएं भी यहाँ हमें देखने को मिलती है मध्य पाषाण कालीन युग में। और पशुओं और वनस्पतियों के जीवाश्म जो अपने को मिलते हैं, प्रमाण और साक्ष्य मिलते हैं, ये भी अपने को यहाँ मिलने लगते हैं। पशुओं की अस्थियाँ कई जगह मनुष्यों के साथ जो कब्रों में भी गाड़ी हुई मिलती है अपने को, और वनस्पतियाँ, कई वनस्पतियाँ हैं उनकी जानकारी भी, पेड़ पौधों की जानकारी भी अपने को प्राप्त होती है। अब कौन कौन से पशुओं से परिचित है जो खुदाई के दौरान अपने को पता चलता है और जिन जिन पशुओं के जीवाश्म अपने को मिलते हैं, तो यहाँ बात की जाए तो गाय से भी परिचित रहते हैं। यहाँ पे मध्य पाषाणकालीन युग के मानव है जो बैल से परिचित रहते हैं, भैंस से परिचित रहते हैं, भेड़, बकरी, घोड़ा, मछली और घड़ियाल। घड़ियाल बोले तो मगरमच्छ, घड़ियाल से आप समझते होंगे।
मानव द्वारा अपनी सभ्यता का काफ़ी यहाँ विस्तार कर लिया जाता है, सभ्यता का विकास यहाँ देखने को मिलता है। अब समाधान प्रक्रिया यहाँ पे कैसी होती है? समाधान यानी अंतिम संस्कार जो मानव के द्वारा किया जाता है मृत्यु के पश्चात। तो यहाँ मानव द्वारा पहले तो मानव जो बात की जाए तो खाना बदोश तरीके से रहता है और उसमें जो धार्मिक भावना का अभाव रहता है, किसी तरह के ये चीज़ें पूरा पाषाण काल युग में नहीं देखने को मिलती है। लेकिन मध्य पाषाण काल युग में आते आते मानव द्वारा जो धार्मिक भावना का यहाँ विकास कर लिया जाता है और अनुष्ठान मूलक जो अनुष्ठान के रूप में जो अंतिम संस्कार की जो प्रक्रिया और पद्धति उसका विकास कर लिया जाता है। कई जगह शवों को दफनाए हुए मिलते हैं अपने को कब्र में, तो यहाँ इनका सर पूर्व दिशा में और पैर पश्चिम दिशा में मिलते हैं और कई जगह जो पश्चिम दिशा में जो व्यक्ति का सर मिलता है और पूर्व दिशा में जो पैर किए हुए मिलते हैं, जो कब्र में दफनाया जाता है जो मरने के पश्चात। तो ऐसे समाधान प्रक्रिया यहाँ अपना ली जाती है। और इसके अलावा बात की जाए समाधान अंतिम संस्कार के दौरान यहाँ पे कई जगह मानव के साथ जो उसके पालतू जानवर कुत्ते के भी जो अस्थियाँ अपने को यहाँ साथ में देखने को मिलती है। मानव द्वारा समाधान करने में जो लोक परलोक की यहाँ भावना जागृत हो जाती है। ये उनका मानना होता है कि इस लोक के अलावा भी मनुष्य के लिए कोई परलोक भी है और वहाँ यहाँ से जाने के पश्चात मानव वहाँ ऐसी धार्मिक भावनाएं यहाँ जो मानव द्वारा विकसित कर ली जाती है। तो इस तरीके से मध्य पाषाण कालीन मानव के द्वारा जो ये चीज़ें जो डेवलप कर ली जाती है। तो विद्यार्थियों बात की जाए तो आज हमने मध्य पाषाण कालीन युग को पूरा कर दिया है और मध्य पाषाण कालीन मिसोलिथिक एज है उससे संबंधित मानव के द्वारा क्या क्या चीज़ें विकसित की जाती है और उससे संबंधित भारत में कहाँ कहाँ कौन कौन से क्षेत्र से अपने को साक्ष्य प्रमाण अवशेष और औजार प्राप्त होते हैं मानव के द्वारा प्रयुक्त, और मानव के द्वारा कौन किस तरीके से मानव सामाजिकता की ओर बढ़ता है और धार्मिक विकास यहाँ देखने को मानव द्वारा कई जगह पत्थरों को आकार देकर उनकी पूजा पद्धति के बारे में एहसास लगता है। और मानव के द्वारा जो बात की जाए तो समाधान प्रक्रिया जो अंत्येष्टि प्रक्रिया है उसको अनुष्ठान मूलक यहाँ बना लिया जाता है और मानव के द्वारा पशुपालन यहाँ शुरू कर दिया जाए। प्रक्षेपास्त्र की जो खोज यहाँ कर ली जाती है मानव के तो प्रक्षेपास्त्र बोले तो तीर धनुष की खोज यहाँ कर ली जाती है मानव के द्वारा और ये मानव धीरे धीरे सभ्य होता चला जाता है। और इसके पश्चात जो नवपाषाण काल शुरू होता है उससे पहले हम मानव द्वारा जो कंदरा कलाएँ हैं, जो गुफाओं में कुछ आकृतियाँ और जो चित्र बनाए गए उसके बारे में अगली क्लास में पढ़ेंगे।
और आज हमने जाना मध्य पाषाण कालीन युग की जो नैमिषारण्य मित्तल की पुस्तक के अकॉर्डिंग हमने साइट्स वगैरह के बारे में पढ़ा था और मानव जीवन कैसा था। बात की जाए मध्य पाषाण कालीन युग तो आग का आविष्कार यहाँ कर लिया है और धीरे धीरे जो यहाँ जो मनुष्य जो सामाजिक प्राणी होता चलता है। और ये जो साइट्स हैं ये प्रमुख साइट्स हैं। उसके अलावा जो बात की जाए लंग जो हरिपुर, यहाँ से अपने को कुछ चीज़ें मिलती है और इस तरीके के टूल्स का प्रयोग यहाँ किया जाता है। और बात की जाए तो रॉ मटेरियल का इसका प्रयोग है। और उसके अलावा जो इनका साइज़ देखा जाए ये छोटे आकार के, इसीलिए लघु पाषाण काल भी इसे कहा जाता है, सूक्ष्म पाषाण काल भी इसे, मध्य पाषाण काल को कहा जाए, माइक्रोलिथिक एज भी इसे कहा जाता है, क्योंकि यह छोटे छोटे उपकरण और औजारों का प्रयोग अपने को देखने को प्राप्त होता है। हालांकि विद्वानों में काफ़ी जो इतिहासकारों में मतभेद है इनके जो टूल्स वगैरह के काल निर्धारण से लेकर, और इन तरीके से जो मानव को अन्य वस्तुएं भी बात की जाए तो कांच के मनके हैं, सीप और कांच की चूड़ियाँ, चूल्हे और राख, अस्थियाँ, पाषाण, आवास संरचना, पशु और वनस्पतियों के प्रमाण और अवशेष अपने को प्राप्त होते हैं। और पशुपालन की बात की जाए तो ये आपके पशुपालन में इन पक्षियों से भी इन पशुओं से ये मानव यहाँ परिचित रहता है। और इस तरीके से मानव का जीवन मध्य पाषाण कालीन युग में ऐसा होता है। और अगली क्लास में हम जो नव पाषाण काल को पढ़ेंगे। जो पाषाण काल को हमने तीन भागों में विभाजित किया था, आपको याद होगा, स्मरण में होगा, आपको बार बार याद भी करना है उसको। मुझे उम्मीद है सभी विद्यार्थियों को याद है, क्योंकि सभी विद्यार्थी मन लगा के पढ़ रहे हैं। ये चीज़ मैंने देखी है आपके जो ग्रुप के तहत आपने जो अपने notes, सुंदर सुंदर notes बना के मुझे भेजे हैं, और कई विद्यार्थियों के थोड़ी notes में त्रुटियां आ रही है तो उन पे थोड़ा वो ध्यान दे। उसमें बात की जाए तो लेखन संबंधी त्रुटियां हैं तो उनको सुधारने का प्रयास करें। तो मैं उम्मीद करता हूँ आज आपको बेहतर तरीके से समझ में आया होगा। बोलिए, यहाँ तक आपको कोई चीज़ पूछनी हो, किसी तरह की समस्या हो, शंका हो तो आप निसंकोच मुझे कमेंट्स के माध्यम से अपने जो शैक्षणिक ग्रुप है उसके द्वारा पूछ सकते हो। तो आज के लिए बस हम इतना ही पढ़ेंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद।